गाइस अगर आपको भी ऐसी शिकायतें होती हैं कि भैया हम बहुत खाना खाते हैं लेकिन हमारे शरीर को बिल्कुल भी नहीं लगता है, गाल बिल्कुल सिकुड़ गए हैं अंदर, तो कैसे इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं? कुछ ऐसी दवाई के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो आपके खाने को भी पचाएगा, कमजोरी को, थकावट को, सबको दूर करने में मदद करेगा। सो अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। गाइस मेरा नाम है अंकुश, आप देख रहे हैं medical jankari यूट्यूब चैनल। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। हमारे 98% ऑडियंस है जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमें एक मोटिवेशन आपकी तरफ से मिल जाता है। सो मैं सबसे पहले कि पिचके हुए गालों के कारण क्या होते हैं, बेसिकली क्या कॉजेज होते हैं जिसके जिसकी वजह से आपके गाल जो होते हैं बहुत ज़्यादा पिचक जाते हैं। तो इसमें आपको पहला कारण आता है आपका डाइट। आप डाइट अच्छी नहीं ले पा रहे हो या खाना आप पौष्टिक नहीं पा रहे हो, बाहर का जंक फूड आप ज़्यादा कंज्यूम करते हो। दूसरी चीज़ आपकी बॉडी में फ़ैट की कमी होना। जब आपकी बॉडी में फ़ैट होगा यानी मसल्स होगी तो ही आपके गाल फूले फूले हुए लगेंगे। तीसरी चीज़ बॉडी में सप्लीमेंट्स का कमी होना या पोषक तत्वों की कमी की वजह से, जैसे कैल्शियम, आयरन, इन चीज़ों की वजह से आपके गाल जो होते हैं बिल्कुल पिचक जाते हैं। चौथा चीज़ आता है आपका जैसे कि वेट बराबर लॉस होना, वो बीमारी की वजह से हो सकता है, जैसे थायराइड होना, डायबिटीज़ होना, तो इनकी वजह से भी आपके बॉडी में जो होते हैं तंदुरुस्ती नहीं बन पाती है या फिर आपके गाल जो होते हैं हेल्थी नहीं बन पाते हैं। सो बेसिकली आपको इन चीज़ों के पहले, दवाई से पहले आपको डाइट वगैरह पे ध्यान देना पड़ेगा। मिल्क प्रोडक्ट आप ज़्यादा यूज़ करें, दही, मक्खन, पनीर हो गया, चिकन वगैरह खाते हो तो वो यूज़ कर सकते हो, एग हो गया, नॉन वेज वगैरह सारे डाइट ले सकते हैं, दालें हो गई, विटामिन फूड हो गए, तो एग वगैरह जो होता है फुल एग लेंगे आप तो बहुत अच्छी आपको एनर्जेटिक महसूस होगा और आपकी हाइट वेट भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। सो बात करें कौन सा है वो कैप्सूल जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इस कैप्सूल का नाम है multiprex. बेसिकली जी ड्रग्स की तरफ से देखने को मिल जाता है कि जेनरिक कैप्सूल आता है, बीस से पच्चीस रुपये का आपको दस कैप्सूल मिल जाता है और ये आपको सिरप के रूप में, ड्रॉप के रूप में एंड कैप्सूल के रूप में तीनों के फॉर्म में मिल जाता है। बच्चों के लिए ड्रॉप के रूप में मिल जाता है एंड वही पर टीनेजर वगैरह होता है सिरप के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें बेसिकली आपको vitamin A, B, C, D, calcium, iron, folic acid सब कुछ होते हैं वो दिए जाते हैं। इसका मुख्यतः यूज़ जो किया जाता है वो आपकी बॉडी में एनर्जी बनाने में मदद करता है एंड मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है, जिससे आपका खाना की जो शक्ति होती है वो तेज़ हो जाती है। आप कुछ भी खाते हो आपकी बॉडी में कंज्यूम हो जाता है एंड आरबीसी को बढ़ाने में मदद करता है एंड एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपके बॉडी को एनर्जेटिक रखने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। ब्लड सर्कुलेशन भी तेज़ रखता है एंड डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम जैसे खाना पाचन नहीं होता या इंडाइजेशन की दिक्कत होती है, आप कुछ भी नहीं खाना खा पाते हो या कई बार खाना बहुत ज़्यादा खाते हो आपके शरीर को नहीं लगता है, तो multiprex आपकी कैप्सूल जो होता है आपकी हेल्प करता है कि ताकि आपके खाने को अच्छे से डाइजेस्ट कर पाए। वहीं पर ये वेट गेन करने में मदद करेगा। चक्कर आ रहे हैं, उल्टी का मन बराबर बना रहता है, चक्कर बहुत ज़्यादा वीकनेस महसूस होती है, खाने खाने का मन नहीं करता है, तो सभी प्रकार की कंडीशनों में multiprex जो होता है बहुत ही अच्छे से काम करेगा। जेनरिक आता है तो सस्ता आता है लेकिन काफ़ी अच्छा भी रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। ऑनलाइन साइट पे भी इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप अमेजोन से बाई कर सकते हो। डोजेस क्या होता है इसका, डेली एक कैप्सूल दूध के साथ आप इसका सेवन कर सकते हैं एंड बच्चों में आप सिरप का या ड्रॉप का जैसे मैंने बताया है वो यूज़ किया जा सकता है। कुछ साइड इफेक्ट फेस हो सकता है अगर आप इसको ओवरली यूज़ करते हो, जैसे पेट में दर्द होना या कॉन्स्टिपेशन होना, गैस की दिक्कतें होना। तो डेली एक कैप्सूल का ही यूज़ करें, ज़्यादा ओवरली ना लें। प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ ना करें एंड किडनी लीवर की प्रॉब्लम्स है तो भी यूज़ नहीं करना चाहिए, या फिर किसी अन्य तरीके की आपकी मेडिकेशन चलती है तो भी अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके बिना इस दवाई का यूज़ ना करें। सो गाइस ये था कुछ आज का वीडियो। multiprex से कहें तो एक ही गोली से आपके पिचके हुए गाल जो होते हैं बिल्कुल फूल जाएंगे। तो कंटिन्यूसली यूज़ कर सकते हैं, लगभग तीन महीने तक यूज़ करें, उसके बाद ब्रेक करके बाद आप यूज़ कर सकते हैं। इसको ब्रेक करके कुछ छोड़ दीजिए, जैसे कि स्टेप बाय स्टेप ही छोड़ना होता है कोई भी दवाइयाँ। जैसे छोड़ने का तरीका ही मैं सिंपल सा आपको बता देता हूँ कि जैसे कि आपने एक कैप्सूल पहले शुरुआती में देने लिए, जब आपको लगता है कि आपकी गाल वाल जो भी हेल्थी है बिल्कुल ठीक हो चुके हैं तो आपको अल्टरनेटिव डेज पे करना है, फिर वीकली दो टाइम करना है, फिर वीकली वन टाइम करना है। इस तरीके से आप इसको स्टॉप कर सकते हैं। सो गाइज उम्मीद करूँगा आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा सो लाइक जरूर करें एंड शेयर जरूर करें। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।